नमस्कार, स्वागत है आपका डॉक्टर साहेब में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं Dr. Diwakar Tejaswi, जो कि बिहार के सबसे जाने माने फिजिशियंस में से एक हैं। आज के एपिसोड में हम डॉक्टर साहब से जानने वाले हैं कि डाइजेस्टिव सिस्टम से जुड़ी जो प्रॉब्लम्स है वो क्या होती है। कभी-कभी लोगों को ऐसा लगता है कि खाना नहीं पच रहा है, तो खाना नहीं पचने के पीछे क्या कारण है, समस्या कैसे सुलझेगी। सबसे पहले डॉक्टर साहब नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी, बहुत धन्यवाद सौम्या जी।
डॉक्टर साहब, लोगों को अक्सर शिकायत रहती है कि खाना ठीक तरीके से नहीं पच रहा है या फिर खाना पचाने में उन्हें तकलीफ आ रही है। तो आज मैं चाहूँगी आप हमारे दर्शकों को बताएं कि ठीक तरीके से खाना ना पचना ये क्या है, क्यों होता है?
देखिए, आज भाग-दौड़ की ज़िंदगी में जब आद आदमी खाने के प्रति बहुत समझदारी नहीं बरतता है, तो बहुत सारी पेट जनित रोग समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं। उसमें सबसे कॉमन जो हम लोग देख रहे हैं वो है एसिडिटी गैस्ट्राइटिस। उसमें क्या होता है कि जब लोग बाहर का ज़्यादा खाना शुरू कर देते हैं, जंक फूड ज़्यादा लेना शुरू करते हैं, जिसमें कि मसाले ज़्यादा पड़ते हैं, कुछ प्रिजर्वेटिव ज़्यादा होती है, तो ऐसे में एसिडिटी, गैस्ट्राइटिस, ढकार, गैस का होना, वो परेशानियां बढ़ने लगती हैं। दूसरी चीज़ होती है कि खानों का चयन ठीक न होने के कारण से और जल्द से जल्द खाने कर और भाग करके अपने ऑफिस जाने के चक्कर में क्या होता है कि चबाने के क्रम में जितना चबाना चाहिए खाने को, जितना टाइम देना चाहिए खाने को, उतना नहीं दे पाते हैं और उस कारण से निगलते हैं ज़्यादा फास्ट, और उसमें भी डाइजेस्टिबिलिटी में प्रॉब्लम आती है। तीसरी जो समस्याएं यहाँ आ रही हैं कि फूड में इन्फेक्शन की संभावनाएं भी बढ़ती हैं। अगर आप फ्रिज में बहुत पुराने समय से रखा हुआ खाना खा रहे हैं या उसे बहुत प्रॉपरली धोया नहीं गया है बनाने के पहले, या बाहर का खाना आप मंगा के खा रहे हैं, तो उसमें फूड हाइजीन मेंटेन होने की संभावनाएं कम रहती हैं और उसमें जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन है, उस कारण से भी पेट जनित रोग होते हैं और लूज मोशन, पेट में इनडाइजेस्टिबिलिटी, ये सब की समस्याएं आती हैं।
जी डॉक्टर साहब, किसी भी व्यक्ति को कब समझना चाहिए कि ये इनडाइजेशन की प्रॉब्लम की वजह से उसे डॉक्टर से मिलना चाहिए? कोई अलार्मिंग साइंस होते हैं?
जी, जब आप ब्रश कर रहे हैं और आपको लगे कि गले में तीता लग रहा है, वापस रिफ्लेक्स हो रहा है, या जब आप खा रहे हैं और बहुत ज़्यादा ढकार लग रहा है या पेट ब्लोट कर रहा है, पेट फूल जाता है, डिस्टेंशन हो जाती है, या आपको जब खाते हैं उसके बाद आपको लैट्रिन जाने की आवश्यकता महसूस होती है, बार-बार फ्रिक्वेंट स्टूल होते हैं, या जब आप जाते हैं और बहुत ज़्यादा देर के बाद भी आपको स्टूल प्रॉपर नहीं हो पाते हैं, या आपको पेट जब गुड़ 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 आवाज़ करता रहता है बार-बार जब भी बैठे हुए हैं, तो इन सब कंडीशन में आपको चिकित्सीय सलाह लेने की आवश्यकता है।
जी डॉक्टर साहब, लोग अक्सर इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा नज़रअंदाज करते हैं, लगता है कि अपने आप कुछ दिनों में ठीक हो जाएगा। ऐसे में मैं चाहूँगी कि आप दर्शकों को ये समझाएं कि इस मामले में लापरवाही दिखाना कितना खतरनाक हो सकता है।
देखिए, अगर किसी को लंबे समय से प्रॉब्लम आ रही है गैस्ट्राइटिस की और ढकार की, एसिडिटी की, पेट के ब्लोटिंग की, इनडाइजेस्टिबिलिटी की, वो बहुत ख़तरनाक भी सिद्ध हो सकता है यदि आप उसे नज़रअंदाज करते हैं तो। बहुत सारे केसेस अभी हाल में हमने एक ऐसा केस देखा है जो हमारे करीबी भी हैं, उन्हें ब्लोटिंग होती थी, बार-बार कहने के बाद भी वो इन्वेस्टिगेशन नहीं कराए और बाद में गैस्ट्रिक कैंसर की शिकायत पाई गई। तो गंभीर समस्याएं भी हो सकती हैं, एसिडिटी, पेप्टिक अल्सर या गॉल स्टोन या अन, पेट के अंदर बड़ी आंत या छोटी आंत का सूजन या इन्फेक्शन, ये सब गंभीर समस्याएं भी हो सकती हैं। तो पेट जनित रोगों के सिम्टम्स को लंबे समय तक नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, तुरंत चिकित्सीय सलाह लेनी चाहिए।
जी डॉक्टर साहब, इसका इलाज किस तरीके से किया जाता है?
देखिए, सबसे पहले तो अपने फूड हैबिट को चेंज करना ज़रूरी होता है। आप समय पर थोड़ा ही खाएं, लेकिन ससमय खाएं, जिसमें तीन घंटे में कुछ न कुछ हल्का चला जाए पेट में। एक बार बहुत ज़्यादा ना खाएं, खाने के तुरंत बाद बेड पर लेटने न चले जाएं, खाने के कम से कम एक से डेढ़ घंटे के बाद बेड पर जाएं और खाने के चयन में मसालेदार खाने को अवॉइड करें, सिंपल खाना और फल और फ्रूट्स का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें।
जी उम्मीद करती हूँ कि डॉक्टर साहब ने जो सारी बातें बताई हैं आपने उन्हें ठीक तरीके से सुना और समझा होगा। इसी के साथ बहुत जल्द मुलाकात होगी अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन या मेल बॉक्स के माध्यम से आप बता सकते हैं कि डॉक्टर साहेब से आपके क्या सवाल हैं। धन्यवाद।